हईलो स्टुदेंट्स आज हम एक्सपरिमेंट करेंगे तू डिटर्माइं दी प्लेंग कॉंस्टेंट यूजिंग दी एल्वी लाइट तो ये हमारे हम क्या करेंगे इसके नदर हमारे पास ऐलेडी लाइट थैं उस21 एल्लेड का वोल्टेज और क्रेंट का रिलेशन नोड क करके हम क्या करेंगे फिर उसको उसकी रीडिंग्स का अपनोड करके तो जो हमारे पास प्लैंक कॉंस्टेंट की वैल्यू होती है जो हमारे पास 6.625 पर setup दिखा जिए है तो तो इस setup के अंदर आप देख सकते हो हमारे पास ये पूरी हमारे पास क्या है किट है प्लैंक को डितरमान करने के लिए इसके अंदर हमारे पास यहां पर 5 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है देख सकते आप यह 5 वोल्ट की बैटरी है और यह हमारे पास क्या है voltage adjuster अभी हमने क्या करेंगे इसको जब experiment करेंगे voltage को adjust करेंगे यह battery का positive terminal है और यह हमारे पास क्या battery का negative terminal और यह different types की different colors की red orange yellow green and blue colors की blue colors की हमारे पास LED लगी हुई है which is also known as diode यह हमारे पास DC emitter है और यह हमारे पास क्या है DC world meter तो आप इसके connections भी देख सकते हैं connection में आप देखो के battery का positive terminal है battery का एक positive terminal हमारे पास क्या है DC voltmeter के पास जा रहा है दूसरा battery का negative terminal यह हमारे पास DC voltmeter के पास आ रहा है और ऐसे ही जो battery का आपके पास क्या है positive terminal आप देख सकते हो जो LED है LED के एक terminal पे positive terminal और इसका जो battery का negative terminal है वो हमारे पास जा रहा है DC emitter के पास और emitter का एक circuit एक connection हमारे पास कहां जा रहा है green जो हमने LED के साथ तो यह हमारे पास उसके लिए जा रहा है तो अभी यह हमारे पास क्या होगा इसका बिल्कुल setup हो गया arrangement हो गया अभी हमने adjust क्या करना है यहाँ पर हम क्या करेंगे current को इस volt adjuster से बढ़ाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास current आ जाएगा 0, 1, 2, 3, 4 और उस point में हमने देखना है कि इस point पर हमारे पास क्या है voltage की क्या value आ रही है फिर इन दोनों के हम graph के अंदर plotting करेंगे graph के अंदर plotting करने से हमारे पास क्या जाएगा blank constant की value निकालेंगे और अभी हम क्या करेंगे इसको green color के लिए कर रहे हैं तो जैसे यह green color के लिए है तो similarly हम क्या कर सकते हैं इसको yellow, orange, red और blue किसी भी LED के साथ लगा के हम क्या कर सकते हैं इसको calculate कर सकते हैं तो अभी हम क्या करेंगे इसको мужчeline के लिए हम क्या करेंगे इसको study करेंगे और दूसरा क्या है जैसे हम voltage को increase करेंगे तो जो आप LED यह जो येलो है, सोरी, ग्रीन है, आप यहाँ देख सकते हो, इसकी थोड़ी intensity भी इंक्रीज करेगा, आप देखो, यह आपके पास क्या है, ग्रीन कलर शो कर रही है, और यही intensity आप देखो, यह ग्रीन कलर इसका खत्म हो चुका है, मलब इसकी intensity क्या होगी, हापे कम होगी है, तो अब भी आप देख सकते हो, कि हमने इसकी calculation के लिए, observation के लिए, table बना लिया है, यह हमारे पास current है, इसकी unit ampere है, और यह हमारे पास क्या है, voltage, और इसकी unit क्या है, volt, यह अलग-अलग color से ले लिए, yellow, green, red और orange, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके अंदर green की calculation करेंगे, तो green के अभी हम देखते हैं, हमारे पास क्या है, current हमने fix रखना है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, तो यह हमने कहा लेना है, current में सिरफ एक का increase करना है, और यह पूरे exact one पर ही लेना है, और इस पर देखते हैं, green के लिए voltage क्या है, कितनी voltage आ रही है, तो अभी हमारे पास क्या है, यहां देख सकते हैं, 0V, 0 Amp current के उपर, जो voltage की value है, तो वो आपके पास क्या रही है, 2.32, तो यहां भी हम क्या करेंगे, इसको, नोट कर लेंगे, 2.32, यूनिट voltage, और यह आपके पास क्या रही है, 0 Amp current, तो अभी हम क्या करेंगे, इसके, similarly यहाँ पे यह जो voltage adjuster है इससे इसको बढ़ाएंगे तो आप देखना यहाँ पे current भी increase होना start होगा अबी देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कि current हमारे पास increase होना start हो चुका है और similarly हमारे पास यहाँ पे voltage भी increase हो रही है तो अब यहाँ नहीं क्या करेंगे इसके अंदर current की value है 1 ampere fix कर देंगे अब देखो यह हमारे पास जो current है 1 ampere fix हो चुका है और यहाँ पे जो voltage है वह आरी आपके पास 2.68 volt 1 ampere current के उपर 2.68 वोल्टेज आ गई आपके पास similarly हम क्या करेंगे अभी यहाँ पर यहाँ से हम क्या करेंगे फर्दर current की value को increase करेंगे तो आप यह देख सकते हो यह 2 ampere यहाँ पर current आ चुका है अब वोल्टेज को देखते हैं फर्दर यहाँ पर क्या आ गया 2.73 तो ऐसे हम क्या करेंगे यहाँ पर 3 volt के लिए लेंगे आप देख ची जो अब यहाँ देख सकते हो जो LED है वो गलो कर चुकी है और ग्रीन कलर के अंदर गलो कर रही है तो यहाँ पर हमारे पास current आ गया 33 ampere पर जो current की value है वो 2.777 तो फर्दर यह 4 ampere 4 ampere पर आ गया 2.79 फाइव एंपियर के उपर आ गया यह 2.82 6 ampere 2.8 यह fluctuate कर रहा है तो यह हम 3 ले सकते हो 2.83 तो यह आ गया 7 ampere 7 ampere पर 2.85 और 8 ampere के उपर यह आ गया तो पॉइंट एट-सवन अब similarly हम क्या करेंगे similarly अब क्या करेंगे इसको अभी हमने इसको जैसे ग्रीन कलर के लिए यूज किया था अभी हम क्या करेंगे इसको रैड कलर के लिए यूज करेंगे तो एक एक पोजिटिव पर एक नेगटिव कर टर्मिनल पर और इसको यह उन कर लिया तो अब यह आप यह देख सकते हैं यहां पर यह देखो जैसे आपके पास यह 0V के उपर अब यह रही है वह 1.601 वल्ट आ रही है तो ऐसे हम इसके अंदर अब क्या करेंगे अब यह आप देख सकते हो कि low voltage अभी यहां पर क्या है voltage कम तो आपके पास क्या है LED क्या है अभी glow नहीं कर रही है अभी हमने क्या करेंगे धीरे धीरे यहां पर current बढ़ाएंगे voltage बढ़ाएंगे अब देखो देख सकते हो जो LED है वो भी continuously थोड़ा glow करना start हो चुकी है तो अभी हमने क्या कर लिया यह 1A current fix कर लिया और LED अभी क्या कर रही है थोड़ा glow कर रही है अभी आपके पास उड़ा उसमें clearly visible नहीं है अब जैसे over voltage बढ़ाएंगे तो visible भी हो जाएगा अच्छे से तो अब जो इसके अंतरा current की value है 1.73 अभी 1A पे जो voltage की value है 1.73 वोल्ट आगी तो ऐसी अब क्या करेंगे हम इसको 2V fix करेंगे 2V के उपर क्या होगा आपके पास अभी देखो यह आपके पास 2V आगया और यहां पे जो भी voltage की value है 2A current के उपर यहां के पास आगी 1.77 तो ऐसे ही इसको क्या करेंगे 3A 3A के पर आगया आपके पास यह 1.79 नेक्ट यह 4A अब देख सकते हो LED अभी थोड़ा और जादा गलो करने स्टार्ट हो चुकी है अब देखो थोड़ा सके इंदर यह क्या कर रही है गलो कर रही है थोड़ा और अब हमने क्या करा है यहां पे 4A करेंट फिक्स और वोल्टेज आगी आपके पास 1.81 ऐसे ही 5 वोल्ट और यह आपके पास आगया 1.82 यह 2 यह 3 और 6 एंपियर करेंट के अपर जो वोल्टेज है 1.84 7 एंपियर करेंट वोल्टेज 1.85 और 8 एंपियर के लिए यह आपके पास आगया 1.87 तो आप देख सकते हो कि अब देख सकते हो कि जो LED है वो आपको थोड़ा वीजीबल अच्छे से वीजीबल हो चुकी है कि वो क्या कर रही है तो हम क्या करेंगे इसके अंदर दो ग्रीन और रेड के लिए हमने रिडिंग ले ली तो इससे अब हम क्या करेंगे इनका यूज करके प्लैंक कॉंस्टंट को निकालने निकालके देखते है उसकी क्या वैलो आ रही है अब भी आप देख सकते हो कि हमने जैसे अभी रिडिंग लिया था रिडिंग ली थी है कि क्रेंट और क्रेंट पर वोल्टेज की तो हमने क्या किया इसको य एक्सिस पर हमारे पास क्या है क्रेंट और एक्स एक्सिस पर हमारे पास क्या है यहां पर वोल्टेज तो हमने क्य किया इनको plotting कर ली यहां पर यह voltage के जैसे आप देख सकते हो green red color के लिए 0 volt पे 1.61 ampere इसकी voltage की value है 1 ampere current पे sorry 0 ampere current पे ऐसे ही 1 ampere current के पर इसकी जो value आई है 1.73 तो हमने कहा किया इनको plotting कर ली red color के लिए और similarly हमने कहा कर लिए इसको green color की plotting कर लिए तो अब हमने कहा किया किया इसको हमारे पास जो इसका calculation कर ले के लिए हमें यूजर करते हैं तो हमें कहा करते हैं इस जो red color के जो data points है और green color के जो data points है हम क्या करते हैं इसका Tegen Tadro Tangen Dollars क्या होता है कि जैसे हमारे पास आप यह marketing क्लर के लिए इस वोल्टे में आप देख सकते हैं यह Nach po यहां पस 1.76 V रेड Glas के लिए और यहां पे आप जे सकते हो यहां आपके पास 2.68 V आपके पास क्या है ग्रीन खेल के लिए तो यह आपके पास टस्War sou अब यामने कहा कि है इसको जो हुआ है ताब देख सकते हूं यह 1.76 है तो यह हमारे पास voltage आगी और जो हमने 1.76 लिया है lambda, lambda हमारे पास क्या है red color की wavelength red color की जो wavelength होती है वो approximately 720 nanometer के आज़ पास होती है और तो हमने इसको है गया meter में convert तो यह हमारे पास आगी lambda की value यह हमारे पास क्या होता है charge तो value of charge आपके पास आगी 1.6 into 10th power minus 19 20.2828 divided by 3 into 10th power minus 34 और h की value जो आई हमारे पास यह हमारे पास आगी h की value 6.7584 into 10th power 34 joule second तो यह हमारे पास calculation थी red color के लिए तो आप देख सकते है जो plank constant की value होती है actual value होती है वो होती है 6 point वो आपके पास होती है 6.625 into 10th power minus 34 joule second तो आप देख सकते हैं दोनों क्या है approximately है अब भी हम इसका error भी निकालेंगे वो error कितने है तो ऐसे हमारे पास क्या है हमने इसकी calculation green color के लिए की थी green color की जो wavelength होती है वो थी है 500 nanometer तो इसको भी हमने क्या किया meter में convert 1 nanometer is equal to 10th power minus 9 meter तो h की value हमारे पास h में हमारे पास क्या आ गया यह हमारे पास आ गया e की value और यह हमारे पास हागी lambda की value और यह हमारे पास क्या है जो cutoff voltage आप यहां देख सकते हैं जो cutoff voltage यहां पे आई थी 2.68 volt green के लिए तो यह आपके पास आ गया 2.68 और divide by 3 into 10th power 8 यह जो velocity of light है उसकी value तो यह आपके हमारे पास क्या आ गया h की value calculate की हमने 21.444 divided by 3 into 10th power minus 34 तो h की value आपके पास आगी 7.1467 into 10th power minus 34 joules second तो यह हमारे पास क्या आगी plank constant के value यह भी क्या है हमारे पास जो इसकी actual value है plank constant की उसके equal ही है तो अभी हम क्या करते हैं इसका percentage error निकालते हैं red color के लिए हमने red color का निकाल दिया है तो आप इसका green color का भी निकाल के देख सकते हो कि उसकी value कितनी हारी है तो error percentage निकालने का जो formula आते है tree value minus observed value observed value होती है जो हम experiment के थूर निकालते है true value होती है जो उसकी actual value है actual value है जैसे और divide by true value into 100 तो हमारे पास क्या है हमने इसमें से true value है 6.625 into 1024 minus 34 उसमें से minus कर दी जो हमने observed था 1024 minus 34 common ले लिया हमने यह common आरक है 6.675 into 84 यह observed value और फिर tree value से हमने क्या कर देना उसको divide तो जो हमारे पास red color आया है तो हमारे पास क्या है उसकी value आई है जो red color के लिए percentage error की वो 2% है तो which is a very less error तो इसी तरह आप क्या कर सकते हो इसकी green color के लिए भी इसका जो percentage error है वो निकाल सकते हो ठीक है तो अभी आप इसको experiment को करकर देखना तो आप आपको अपने इस से चीज़ से observe किया है कि जो हमारे पास theoretically जो हमारे पास किसी की value existing है अगर हम उसको किसी experiment के थुरू भी calculate करते है तो वो भी आपके पास कहता है वो nearly ही आती है आपके पास Thank you